बड़ा दुर्लभ है। दुर्लभम मानुषम देह, यह मनुष्य जीवन बड़ा दुर्लभ है। और व्यक्ति इस मनुष्य जीवन में भी एक दूसरे से घृणा, ईर्ष्या, कपट ये सब रखता है। प्राय जीवन हमारा क्षणिक है। क्षण भंगुरम कमल दल जल जीवन टलमल। छोटा सा जीवन है, उसमें भी हम एक दूसरे से ईर्ष्या करते हैं, द्वेष रखते हैं। एक दूसरे की प्रगति को देखकर हम चिंतनशील हो जाते हैं, चिंता करने लगते हैं कि ये इतना आगे क्यों बढ़ गया, इसको इतना आगे नहीं होना चाहिए, ये ऐसे कैसे इतना आगे बढ़ सकता है। एक दूसरे की प्रगति को देखकर हम जलते हैं, मन ही मन जलन करते रहते हैं। चिंता बहुत बड़ा विषय है। चिंता, यदि हम एयर कंडीशनर की जगह पर बैठे हैं फिर भी हृदय जलता रहता है। चिंता ऐसा है। चिता और चिंता दोनों समान शब्द है। चिता तो मरने के बाद में व्यक्ति को जलाती है, लेकिन चिंता हरदम जलाती रहती है। एक दूसरे की प्रगति को देखकर हम जलते हैं। ईर्ष्या में किया गया सत्कार्य कभी भी फलदायी नहीं होता है। मानो ईर्ष्या में हमने कोई katha करवाया तो हम भी ईर्ष्या में katha करवा लिए कि बाजू वाला katha करवाया या हमारे इस समाज का ये व्यक्तित्व katha करवाया तो हम भी katha करवाएंगे। ईर्ष्या में उसने 100 कुर्सी मंगाई तो हम 200 मंगवाएंगे, उसने इतना बड़ा पंडाल बनाया तो हम इससे बड़ा पंडाल बनाएंगे, इसने इस बड़े यजमान को बुलाया तो हम इससे बड़े यजमान को बुलाएंगे। इस प्रकार से हम चिंतन करते रहते हैं, ईर्ष्या करते रहते हैं। उसने ऐसा किया तो हम ऐसा करेंगे, उसने ऐसा कराया तो हम ऐसा करेंगे। ईर्ष्या में कराया गया सत्कार्य कभी फलदायी नहीं होता है, क्योंकि इसमें भगवान का चिंतन ना होकर, भगवत कथा का चिंतन ना होकर, उनका चिंतन नहीं होता और कुछ और ही चिंतन होता रहता।
परस्पर्धी व्यक्ति का बार बार चिंतन होता है कि उसने ऐसा करवाया, हम इससे ऐसा करवाएंगे, इतने इतने इसने इतने सोपे डरवाए, हम इतने सोपे डरवाएंगे, हम इसने ऐसा कार्य किया, हम ऐसा कार्य करेंगे, इसने ऐसा प्रसाद रखा महाराज, हम ऐसा प्रसाद रखेंगे। अर्थात ईर्ष्या में सत्कार्य भी विफल हो जाता है, फलदायी नहीं होता महाराज। इसलिए ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। महाभारत का प्रसंग आप जानते हैं, दुर्योधन के यहाँ पर दुर्वासा ऋषि आए और दुर्वासा ऋषि ने बहुत सुंदर सत्कार स्वीकार किया दुर्योधन का, बहुत सुंदर व्यंजन बनाए, 10,000 शिष्यों के साथ में आए थे। परम प्रसन्न हो गए ऋषि मुनि भोजन ग्रहण करके। अंत में जब जाने लगे तो आशीर्वाद देने लगे, क्या चाहिए राजन बताइए। उस समय दुर्योधन विचार करने लगा कि मन ही मन कपटता पूर्वक ईर्ष्या करता था अपने भाइयों से, अर्थात पांडवों से। बोला कि मेरे भाइयों को अर्थात इन पांडवों को, युधिष्ठिर इत्यादि, भीम, नकुल, सहदेव, अर्जुन को वनवास, 12 वर्ष का वनवास, 1 वर्ष का अज्ञातवास वर्ष वनवास है, तो इस समय तो उनके पास खाने पीने के बड़े वांदे हैं, कुछ है नहीं, तो क्यों नहीं मैं दुर्वासा को वहां भेज देता हूँ। मन ही मन ईर्ष्या थी, आए दुर्वासा ऋषि के पास और कपटता पूर्वक बोलने लगे कि महाराज आप हमारे यहाँ पर आए, हम बड़े प्रसन्न हो गए, आप जैसे साधुओं का दर्शन ही बड़ा दुर्लभ है, सारे पापों से मुक्त करने वाले हो आप, तो आप जैसे तपस्वी हमारे यहाँ पर आए, हम तो बड़े सत्कार हो गए, हम तो बड़े परम प्रसन्न हो गए, इससे बड़ा और क्या बहुमूल्य उपहार है कि आप हमारे लिए आए, हमें और कुछ नहीं चाहिए महाराज, हम देना ही चाहते हैं, तो जिस प्रकार से आपने हमारे यहाँ पर कृपा की है वैसे ही कृपा आप हमारे भाई के पास जाइए, युधिष्ठिर महाराज के पास, उनके पास भी इसी प्रकार से आप भोजन प्रसाद ग्रहण कीजिए और उनको आशीर्वाद दीजिए, उनको बड़ी ज़रूरत है इस समय, जो भी है लेकिन है तो हमारे बड़े भाई। और दुर्वासा ऋषि तो प्रसन्न हो गए, चलो जैसा है आशीर्वाद है तथास्तु, ऐसा बोल के वहां से रवाना हुए 10,000 शिष्यों के साथ में। जहाँ पर युधिष्ठिर महाराज 12 वर्ष का वनवास काट रहे थे उस स्थान पर गए और युधिष्ठिर महाराज को बोला कि राजन, हम बड़ी दूर से आए हैं, हमें भोजन प्रसाद ग्रहण करना है, आप भोजन की व्यवस्था कीजिए, हम शौच क्रिया इत्यादि से निवृत्त होकर स्नान इत्यादि करके आते हैं और आप हमारे लिए भोजन बनाकर रखना। ऐसा ही किया। अभी पांचाली अर्थात द्रौपदी को युधिष्ठिर महाराज ने बोला कि अक्षय पात्र लाइए, जो अक्षय पात्र सूर्य भगवान सूर्य देव के द्वारा दिया गया था, अर्थात जब तक द्रौपदी नहीं खाए और वो धुला नहीं जाए तब तक हजारों नहीं लाखों नहीं करोड़ों करोड़ों व्यक्तियों को भोजन करवाया जा सकता था।
युधिष्ठिर महाराज ने बोला लाओ अक्षय पात्र, और सुंदर आए हैं यहाँ पर दुर्वासा सहित उनके 10,000 शिष्य, तो भोजन करवाएंगे। द्रौपदी तो बड़ी चिंतित हो गई, महाराज अभी मैंने जस्ट प्रसाद पाकर उसको धोकर रख दिया है, अभी धुल गया, अभी तो जब तक सुबह सूर्य उदय नहीं होगा तब तक आप इससे प्रसाद ग्रहण नहीं कर सकते हो, क्या करें, वनवास है, कोई सुविधा भी नहीं है। विचार करने लगे, भाइयों को लेकर चिंतित हो गए, क्या करें क्या करें, कहीं रास्ता नजर नहीं आए। द्रौपदी पुकारने लगी भगवान कृष्ण को, हे प्रभु बड़ी दुविधा है, इस समय क्या करें, आप आइए कुछ हमारे लिए सॉल्यूशन निकालिए, इस समय ऐसा क्या कार्य करें कि साधु की रक्षा हो जाए, उनको भोजन मिले। उसी समय तो भगवान तो वेदाहम समतीतानि वर्तमानानि च अर्जुन, भगवान तो सबके हृदय में वास करते हैं। द्रौपदी की बात समझ गए, सुन लिए, और स्वयं भगवान द्वारकाधीश भगवान भक्तों के वात्सल्य यथार्थ भक्तों पे कृपा करने वाले कृष्ण प्रकट हो गए। और युधिष्ठिर महाराज बोले कि भैया भैया हमें भोजन ग्रहण करना है, आप हमें भोजन ग्रहण करवाइए। बोला कि पहले ही 10,000 से चिंतित है, फिर पता नहीं ये एक और कहाँ से आ गया, पहले ही सिर पे हाथ देकर बैठा हुआ हूँ, उन्हीं का नहीं हो रहा, और फिर ये पता नहीं कहाँ से आ गया। बोला हटो हटो हमें जाने दो। कुटिया के भीतर गए, द्रौपदी को बोला कि बहना प्रसाद ग्रहण करना, भूख लगी है बड़े जोर से, कुछ खिलाइए। द्रौपदी सिर पे हाथ देकर बैठी हुई थी, महाराज पहले से ही 10,000 और दुर्वासा ऋषि आए हुए हैं, चिंता में है, आप फिर इस प्रकार से बोल रहे हैं। बोला लाओ लाओ, कहाँ पर है पात्र तो लाओ। पात्र को लाया गया और भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि उसके अंदर एक सुंदर शाक का पत्ता और थोड़ा सा राइस का एक दाना है छोटा सा। भगवान ने उसको खाया और जैसे ही भगवान खाए, भगवान के उधर पेट में गया। भगवान के पेट में, भगवान के इस भीतर में तो अनेकों ब्रह्मांड रहते हैं, अनेकों ब्रह्मांड के अंदर अनेकों ऋषि मुनि, दुर्वासा ऋषि भी इसी ब्रह्मांड के अंदर है। भगवान ने जैसे ही खाया, डकार लिया, तो उधर दुर्वासा ऋषि स्नान इत्यादि कर रहे थे, देखने लगे मेरा पूरा पेट फुल हो गया है। उसी समय अपने सारे शिष्यों के पास भी देखने लगे तो सब बोलने लगे गुरुजी हमारा पेट भी फुल हो गया है, अभी कुछ एक बूंद भी पानी भी नहीं पी सकते, तो खाने की बात तो दूर रही। इधर भगवान कृष्ण बाहर निकले और मजले भैया अर्थात भीमसेन को बोला कि जाइए भीमसेन अपनी गदा ले जाकर दुर्वासा ऋषि को लेकर आइए। बोला गदा क्यों नहीं, आप गदा लेके जाइए, कहीं रास्ते में कुछ कष्ट हो तो साधु है, ऋषि मुनि की सेवा अति आवश्यक है, इसलिए जाइए गधा को लेकर जाइए। और ऐसे ही गधा घुमाते घुमाते भीमसेन बड़े मदमस्त हाथी की चाल चलते हुए खुश होकर जा रहे हैं, चिंतन करते हुए कि आज ऋषि मुनियों को कृष्ण आए हैं तो भोजन करवाएंगे। दूर से देखे कि भीमसेन आ रहे हैं, दूर से आता हुआ देख करके ये सारे दुर्वासा सहित इनके 10,000 शिष्य अलग अलग दिशाओं में भागने लगे। दुर्वासा जी ने आदेश दे दिया कि भाई जान बचाओ, जान बचे सो लाखों पाए, अगली बार भी भोजन ग्रहण कर सकते हैं, जिसको जहां स्थान मिले वहां भाग जाओ। सब अलग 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 दिशाओं में भीमसेन गए। दुर्वासा ऋषि जी थे यहाँ पर, आसपास के लोगों ने आए थे, लेकिन वो तो चले गए, वापिस आए और सह समाचार कृष्ण सहित युधिष्ठिर महाराज को कहा। युधिष्ठिर महाराज खुश हो गए, महाराज भला टली अगर आते भोजन नहीं करवाते तो निश्चित श्राप दे देते। लेकिन उधर दुर्योधन विचार कर रहा था कि निश्चित श्राप मिल चुका होगा और जंगल में ही मर जाएंगे। लेकिन यहाँ तो भगवान ने रक्षा की। वास्तव में कृष्ण के अलावा कौन है जगत में जीव की रक्षा करने वाला। पर आए सब मारने के पीछे पड़े हैं, इसको काटो उसको मारो, लेकिन कृष्ण ही एक ऐसे हैं जो जीव आत्मा को मारना नहीं तारते हैं, अपना धाम देते हैं, अपनी भक्ति प्रदान कराते हैं। यहाँ से जाने के पश्चात दुर्वासा ऋषि ने विचार किया कि इस प्रकार से जंगल वनवास काल के दौरान ये दुर्योधन मुझे भेजा तो इसमें निश्चित इसकी ईर्ष्या थी। बड़े क्रोधी महात्मा हैं दुर्वासा ऋषि जी, समझ गए कि ईर्ष्यावश कार्य किया है, वहीं से श्राप दे दिए कि दुर्योधन श्राप देता हूं, ईर्ष्यावश मुझे वहां भेजा, जब तुम्हें हर्ष और शोक एक साथ होगा उसी समय तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी, श्राप देता हूं। समाचार जब दुर्योधन को पता चला तो सिर पे हाथ देकर बैठ गया। गया किया था दूसरों के लिए, लेकिन आन बला मेरे ऊपर पड़ी। अर्थात ईर्ष्या बहुत खतरनाक होती है। फिर इनको ये जो श्राप मिला, आप जानते हैं किस प्रकार से भीमसेन के द्वारा गधा के से जंगा पे प्रहार किया गया और अपनी ही शिविर में अंत समय में मरने की प्रतीक्षा कर रहा था। उसी समय इनके मित्र अश्वत्थामा जी आते हैं, बोला कि इस प्रकार से देखकर रोने लगता है और अपने मित्र के पास जाकर बैठ जाता है। मित्र क्या करूं, ये दशा है। उसी समय अपनी जंगा से उस अश्वत्थामा के मस्तक पर अपने रक्त का तिलक कर देता कि आज से सेनापति है आप हमारी सेना के।
अभी दुष्ट क्षत्रिय का रक्त ब्राह्मण के मस्तक मणि के यहाँ लगा तो निश्चित बुद्धि बिगड़ेगी। बुद्धि बिगड़ी, विचार करने लगा कैसे कैसे मैं इन पांडवों को हराऊं, विपक्ष पार्टी को किस प्रकार से मैं युद्ध में जीतूं, इस प्रकार से विचार करने लगा। रात्रि का समय था, बाहर निकला शिविर से, देखा तो एक उल्लू वहां पर रहने वाले बहुत सारे कौवों के घोंसलों के ऊपर आक्रमण किया और सबके बच्चे को मार दिया, अंडे फोड़ दिए और इन कौवों को भी बार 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 परिताड़ित करने लगा। शिक्षा ले लिया कि दुष्ट क्षत्रिय का खून मस्तक पे लगा था, बुद्धि बिगड़ी हुई थी कि ऐसा ही यदि अवस्था में जाकर हमारे विरोधी के ऊपर आक्रमण करेंगे तो निश्चित युद्ध जीत सकते हैं। और गया ये अपनी सेना को सवार करके पांडव सेना के ऊपर जो शिविर में सोई हुई थी आक्रमण किया अर्धरात्रि के समय। और उसी समय कहा राम हाहाकार मच गया, आक्रमण हो गया, आक्रमण हो गया। और ये अश्वत्थामा वो पांचाली के जो 5 पुत्र सोए हुए थे, छोटे बालक, उनको उनका मस्तक हाथ से धड़ से अलग करके तलवार के द्वारा एक गोनी के अंदर भरकर अपने मित्र के पास लाया और अपने मित्र को बोला कि ये लो राजन, हमने पांडवों को मार दिया है, आप विजय हुए, आप युद्ध जीत चुके हैं। बोला कि बड़े खुश हो गए दुर्योधन महाराज, वाह, जो कार्य कोई नहीं कर पाया, पितामह भीष्म नहीं कर पाए, द्रोणाचार्य नहीं कर पाए, कृपाचार्य नहीं कर पाए, इमन बड़े बड़े <laughs> सुरवीर कर्ण जैसे व्यक्ति नहीं कर पाए, आज मित्र आपने कर दिखाया। बड़े खुश हो गए और मस्तक सामने देखकर विचार करने लगा कि इनमें से भीमसेन का कौन सा मस्तक है। दबाकर पच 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 अपने उस वज्र के समान हाथों से तोड़ने लगा तो पांचों के पांचों सर को तोड़ दिया। उसी समय उससे पहले हर्ष हुआ, बाद में बड़ा शोक हुआ कि मित्र कार्य तो तूने अच्छा किया, लेकिन ये जो मस्तक से है ये पांडवों के नहीं, ये तो हमारे अंतिम वंशधर उन पांडव पुत्रों के हैं, अर्थात पांडु के पुत्रों के हैं। राजा आपने अच्छा नहीं किया मित्र, ये हमारे अंतिम वंशधर थे, तुमने इन्हीं को मार दिया। पहले बड़ा हर्षित हुआ, बाद में अंत में शोक हुआ। उसी समय इन दुर्योधन की मृत्यु हो गई। कहने का मेरा अभिप्राय यह है कि ईर्ष्या में किया गया सत्कार्य भी मृत्यु को बुलाता है। ईर्ष्या में सत्कार्य किया था, देखा जाए तो एक साधु को भेजा किसी के यहाँ, सत्कार्य हुआ, लेकिन वह भी मृत्यु का कारण बना। अर्थात जीवन में कभी भी किसी से ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए।
एक बार ऐसे एक व्यक्ति शिवजी को प्रसन्न किया, तपस्या किया, शिवजी तो आशुतोष परम संतोष हैं, खुश हो गए और बोले क्या चाहिए प्रभु, आप जो देना चाहें वह दे दीजिए, आप जो आपकी इच्छा है। विचार कर रहा था मन में कि यदि मैं ऐसे मांगूंगा तो पता नहीं क्या मिलेगा, लेकिन भगवान शिव जी साक्षात खड़े हैं, साधारण वरदान तो देंगे नहीं, जो इनकी इच्छा है प्रभु जो इच्छा। भगवान शिव जी ने बताया कि देखो आप जो भी मांगोगे आपको एक वरदान तो आपके पड़ोसी को दो वरदान। बोला तपस्या मैंने किया, मेहनत मैं किया और पड़ोसी को ऐसे ही लाभ, ये तो ठीक नहीं। इस प्रकार से विचार करने लगा। बोला जो भी है आपको एक वरदान तो आपके पड़ोसी को दो वरदान दिया जाएगा। क्या करूं क्या करूं? बोला पहला वरदान मांगो, आपको मैं तीन वरदान दूंगा। बोला पहला वरदान मुझे एक तो बाजू वाले को दो, पड़ोसी को दो मिलेगा। तो महाराज आप हमारे ऊपर प्रसन्न हो तो एक काम कीजिए, हमारी एक आंख फोड़ दीजिए। मन में चल रहा था कि मेरी आंख एक आंख फूटेगी उसकी दो फूटेगी, मैं तो एटलीस्ट एक आंख से कुछ ना कुछ कार्य कर लूंगा, वो अंधा पड़ा रहेगा, कुछ नहीं कर पाएंगे, ईर्ष्या। बोला दूसरा अवतार मांगो। महाराज मैं जहां पर रहता हूं उस स्थान पर आसपास में दो कुएं होने चाहिए मेरे घर के बिल्कुल सामने। बोला मेरे घर के सामने दो कुएं, कुआं दो क्यों? बोला महाराज बस ऐसे ही स्नान उनान करने के लिए दो। बाजू वाले के घर पे चार रहेंगे, कहीं ना कहीं किसी ना किसी कुएं में गिरेगा और मरेगा। कम से कम बड़े आए दो वरदान देने वाले, दो के जगह चार वरदान देने वाले, अभी मरेगा बाजू वाला। इस प्रकार से लोग ईर्ष्या करते हैं। ईर्ष्या करने लगा कि शिव जी मुझे एक वरदान देंगे, बाजू वाले को दो, तो मेरी एक आंख फूटी तो बाजू वाले की दो, मेरे घर के आंगन में दो कुआं रहेगा, बाजू वाले घर में चार, निश्चित अंधा व्यक्ति जाएगा कहीं ना कहीं किसी ना किसी कुएं में गिरेगा, मर जाएगा। और महाराज तीसरा वरदान नहीं चाहिए, जब समय आएगा तब मांग लेंगे। लोग इस प्रकार से ईर्ष्या करते हैं। ईर्ष्या बहुत बड़ा अवगुण है, हमेशा इससे बचना चाहिए। ईर्ष्या करने से व्यक्ति का जल्दी पतन होता है। ईर्ष्या यदि कोई करता है तो सामने वाले का पाप अपने सिर पे ले लेता है, सामने वाले का अपराध अपने सिर पे ले लेता है।
इसलिए कभी भी ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। इवन हम जैसे वैष्णवों को तो इन सारी चीज़ों से बहुत सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि ऐसे व्यक्ति को भगवान कभी प्रसन्न नहीं करते हैं। हम तो भगवान को प्रसन्न करने के लिए उनके पंथ पे आगे चल रहे हैं, इसलिए एक दूसरे का साथ लेकर चलना चाहिए। किसी से ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए कि ये इतना अच्छा गा रहा तो मैं क्यों नहीं गा पा रहा हूँ, ये इतने अच्छे बजा रहे तो हम क्यों नहीं बजा पा रहे। फिर भगवान ने उनको विशिष्ट गुण दिया है, उनको करने दीजिए। आपके अंदर जो गुण है आप उसको यूटिलाइज कीजिए। कभी ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। ईर्ष्या बहुत बड़ा गुण है, अवगुण है, बहुत बड़ा दोष है, इससे बचना चाहिए।